Guys what's up, welcome back to my YouTube channel Kashvi food hut. तो आज हम काशवी फूड हट में बनाएंगे ठंडे ठंडा fruit custard, क्योंकि वैसे भी समर्स डेज़ हैं तो इसीलिए इस गर्मी के मौसम में ऐसा अच्छा सा ठंडा custard बन जाए, वो भी फ्रूट वाला, तो बहुत ही मज़ा कुछ और है। तो रेसिपी शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके लिए लेकर आती रहूँ। तो सबसे पहले मैंने ये सभी फ्रूट्स, तीन बड़े चम्मच custard, papaya, pomegranate, grapes black और ग्रीन, वन लीटर मैंने मिल्क लिया है, वन कप मैंने इसके अंदर शुगर लिया है, शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, और टू मैंने इसके अंदर एप्पल लिए हैं। तो सबसे पहले वन लीटर दूध को मैंने फुल फैट, ये मिल्क है हमारा, तो फुल फैट ही इसके अंदर जाएगा। तो ये बॉइलिंग के लिए थोड़ी देर छोड़ देते हैं। थोड़ा मिल्क मैंने निकाल लिया था, ये इसीलिए निकाला है, ये custard के लिए हमें निकाला है। custard हम जब मिक्स करेंगे इसके लिए हमें ठंडा दूध ही चाहिए, गर्म दूध से क्या होगा कि ये इसके अंदर लम्स आ जाएंगे, तो इसीलिए हम इसको ठंडे दूध में ही घोलेंगे। तो अब हम दूध के बॉयलिंग का वेट करेंगे, तब तक हम इसके अंदर चीनी ऐड नहीं कर सकते। तो वो जो सारा मिल्क है, मैंने तीन चम्मच इसके अंदर custard डाला है, वनीला custard मैं यूज़ कर रही हूँ। तो custard डाला है तो इसीलिए हमें इसके अंदर वनीला एसेंस डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये custard ही हमारा वनीला फ्रेगरेंस अरोमा वाला है। तो ये हम बॉइलिंग तक इसे चलाएंगे, थोड़े मैं ज़्यादा इसको चलाऊंगी। custard की जगह अगर वर्त है तो custard की जगह आप क्या कर सकते हैं, साबूदाने को पीस के इसके अंदर डाल सकते हैं। व्रत के लिए बहुत ही ये अच्छी रेसिपी है और हेल्दी भी है। तो देखिए इसको हम बॉइलिंग सेक्शन तक चलाएंगे। इसको एकदम सा गाढ़ा भी नहीं करना। ये देखिए इसके अंदर तो इसके अंदर बॉयल आ चुका है। तो अब इसके अंदर हम वन कप चीनी ऐड कर देंगे। मैंने पहले भी बताया था चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। मैंने थोड़ी सी ज़्यादा डाली है, वन कप डाली है मैंने इसके अंदर। मेजरिंग कप से आप डालेंगे तो वन कप जाएगी एक लीटर दूध के अंदर चीनी। तो चीनी को भी हमें पकाना है, नहीं तो कच्चा कच्चा सा टेस्ट आएगा। तो इसलिए अब हम चीनी भी पकाएंगे बॉइलिंग तक। तो ये चीनी हमारी पक चुकी है। तो ये custard हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे इसके अंदर, क्योंकि वो एकदम से थिक कंसिस्टेंसी में आ जाएगा, तो इसलिए थोड़ा थोड़ा वनीला custard हम ऐड करेंगे। तो देखिए इसके अंदर कोई वनीला एसेंस और कलर की ज़रूरत नहीं पड़ी हमें, ये एकदम सा थिक टेक्सचर इसका बन गया है। तो ये रेडी है। तो अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये सारा का सारा मिक्स कर देंगे। देखिए एकदम ये गाढ़ा गाढ़ा सा हमारा स्लरी तैयार हो गया है। तो अब हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे और ये एकदम ठंडा हो चुका है। देखिए तो ये सारा का सारा एक बाउल में हम निकाल लेंगे।
तो हमने जो फ्रूट्स इसके अंदर डालने हैं वो सारे डालेंगे। पहले पपाया डालूँगे। You can add any type of fruit, जो भी आपको पसंद है वह भी डाल सकते हैं। ये एप्पल मैंने डाला और इसके बाद वो सारे ग्रेप्स इसके अंदर डाल दिए। वाह, देखिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर और एकदम हेल्दी सा हो गया है। अब ये पोमोग्रेनेट इसके अंदर जाएंगे और फिर इसको अच्छी तरह से हम मिक्सअप कर लेंगे। आप कोई भी फ्रूट डाल सकते हैं, चाहे तो आप ड्राई फ्रूट भी इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। Your choice, totally up to you. तो देखिए, वाह, ये हमारा custard एकदम रेडी है। ये सिर्फ चार पाँच मिनट की ही हमारी रेसिपी है। बहुत ही ज़्यादा यम्मी बना था ये custard और उतना ही ज़्यादा ये कलरफुल बना था। तो ये रेसिपी आप अपने बच्चों को खिलाइए या किसी को भी खिलाइए, अगर गेस्ट आए हों तो एकदम ये अच्छी रेसिपी बनी है, बहुत ही यम्मी स्वीट डिश। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Thank you.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and.